हेलो एवरीवन, SK designer में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम जो रेडीमेड सूट मिलता है मार्केट में वो लाए हैं और इसका स्टेप बाय स्टेप सूट की कटिंग बताएंगे। आप पूरे वीडियो देखेंगे तो स्टेप बाय स्टेप कटिंग करना सीख जाएंगे। चलिए हम शुरू करते हैं। तो देख लीजिए, पीछे वाला पार्ट हम बगल में रख लिए हैं, आगे का पार्ट हम इस तरह से फैला लेंगे, फैला के डबल फोल्ड में रख लेंगे। अब कपड़े को ऊपर की तरफ से सीधा करने के लिए इस तरह से निशान लगा लेना है। अब यहाँ से आपको लंबाई ले लेना है। तो लंबाई आपको कितना चाहिए, तो हमें 35 इंच चाहिए। इसमें हम मार्जिन नीचे की तरफ से नहीं लगाएंगे क्योंकि ये पहले से लेस लगा हुआ है। तो इस तरीके से हम ऊपर की तरफ से कम कर दिए हैं और यहाँ पर निशान लगा लिए हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए, हम 9 इंच पे पहले निशान लगा लेंगे। ये मेरा फिटिंग है, मार्जिन हम अलग से लगाएंगे। ऊपर से लेके नीचे तक लगा लेना है 9 इंच पे निशान। अब इस निशान को इस निशान से मिला लेना है एक में। तो फ्रेंड्स देख लीजिए, निशान लग चुका है। अब हम मार्जिन लगा लेंगे 2 इंच पे। तो यहाँ पर देख लीजिए सेम बराबर है। इस निशान को भी सेम इसी तरीके से मिला लेना है। तो यहाँ पर निशान लग चुका है। शोल्डर है 6.5 इंच फ्रेंड्स। अब नीचे की तरफ से भी हमें 6.5 इंच पे निशान लगा लेना है। ये देख लीजिए, आर्मोल भी हमें 6 इंच पे निशान लगा लेना है। अब यहाँ से हमें शोल्डर पूरा लगाना है 6.5 इंच पे, इस तरीके से ये बराबर रहना चाहिए। तो हम यहाँ से इंची टेप से मिला लेंगे, स्केल वाले से, इस तरीके से पूरा निशान लगा लेंगे। अब यहाँ से हमें इस तरीके से चौकोर बॉक्स बना लेना है फ्रेंड्स। यहाँ पे देख लीजिए, एक चौकोर बॉक्स बन चुका है। अब यहाँ पे हमें गोलाई में शेप दे देना है आर्मोल से। तो यहाँ पर देख लीजिए, हम चौक बैठाएंगे फ्रेंड्स 13 इंच पे। अब यहाँ पर हमें 13 इंच पे एक निशान लगा लेना है पूरा इस तरह से स्केल से। तो यहाँ पर निशान लग चुका है। अब हम कमर पे फिटिंग लगाएंगे। तो यहाँ पर देख लीजिए, 13 इंच पे हम 7 इंच पे निशान लगाएंगे इस तरीके से। और यहाँ पर भी नाप ले लेना है 7 इंच पे। अब इसे सेम इसी तरीके से इस निशान को मिला लेना है। तो यहाँ पर देख लीजिए निशान लग चुका है फ्रेंड्स। तो इसमें हमें 1 इंच कम करना है, तो 9 इंच है तो यहाँ पर हम 8 इंच करेंगे। अब इस निशान को यहाँ से क्रॉस में लगाएंगे क्योंकि यह फिटिंग रहेगा यहाँ पर। तो यहाँ पर निशान लग चुका है फ्रेंड्स। अब यहाँ से भी 1 इंच कम रहेगा, तो इस निशान को इस निशान से मिला लेना है। तो यहाँ पर निशान लग चुका है फ्रेंड्स। तो एक हो गया आर्मोल और एक हो गया कमर का फिटिंग और एक हो गया चौक। अब जहां से निशान लगाए वहां से हमें कटिंग कर लेना है।
तो यहाँ पर कटिंग हो चुका है फ्रेंड्स। आगे का पार्ट अभी हम गला कटिंग करेंगे। तो पहले हमें छोटे छोटे कट लगा लेना है जहां से हम निशान लगाए हैं। ये मेरा फिटिंग वाला है ना, तो इसलिए हम वहां से निशान लगाए, आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ पर हमें गले पर 2.5 इंच पे निशान लगा लेना है, नीचे की तरफ से 6.5 इंच पे, ऊपर की तरफ से 2.5 इंच, नीचे की तरफ से भी 2.5 इंच सेम बराबर रहेगा। अब इस निशान को इस निशान से मिला लेना है। तो देख लीजिए एक चौकोर बॉक्स बन चुका है फ्रेंड्स। अब इस चौकोर बॉक्स में हमें पान गले पे निशान लगा लेना है। तो यहाँ पर निशान लग चुका है, जहां से निशान लगाया वहां से हमें कटिंग कर देना है। कटिंग हो चुका है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर देख लीजिए आगे का पार्ट कंप्लीट तैयार हो चुका है इस तरीके से। अब हम आपको खोल के दिखा देते हैं। तो देख लीजिए ये कटिंग हो चुका है आगे का पार्ट। अब सेम हमें इसी तरीके से पीछे का पार्ट कटिंग करना है। तो हम आपको दिखाते हैं, पीछे का कपड़ा ले लिए हैं पीछे वाले पार्ट का। अब कपड़े को इस तरह से फैला लेना है, फैला के डबल फोल्ड में रख लेना है। अब इसके ऊपर अच्छी तरीके से सेट करके आगे वाला पार्ट रख लेना है। ये देख लीजिए इस तरीके से। तो यहाँ पर नीचे की तरफ से हमें 2 इंच मार्जिन लेना है। आगे हम नहीं लिए थे क्योंकि उसमें लेस पहले से लगा हुआ है, तो हम आगे मार्जिन नहीं लिए हैं। तो सेम इसी तरीके से अब हमें गले पे 3 इंच निशान लगा लेना है। ये हम कॉलर वाला बनाएंगे। तो यहाँ से आधा इंच पे इस तरीके से झुका देंगे। अब यहाँ पर गोलाई का शेप दे देंगे। अब जहां से निशान लगाए वहां से हमें कटिंग कर देना है फ्रेंड्स, सेम उसी बराबर। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देख लीजिए कटिंग हो चुका है इस तरीके से। अब हम यहाँ पर चौक लगा लेंगे जहां से हम कट लगाए हैं। तो इस तरीके से हम चौक लगा लिए हैं फ्रेंड्स। अब यहाँ पर छोटे छोटे कट लगा लेना है सेम उसी तरीके से। तो फ्रेंड्स यहाँ पर कट लग चुका है। अब इसे भी हम आपको खोल के दिखा देते हैं। ये देख लीजिए इस तरीके से। तो ये पीछे का पार्ट हो चुका है और आगे का पार्ट कंप्लीट तैयार हो ही गया है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर देख लीजिए हम बाजू के लिए कपड़ा ले लिए हैं, कपड़े को डबल फोल्ड में रख लिए हैं। उसके बाद एक फोल्ड और लगा लिए हैं, तो टोटल मेरा 4 फोल्ड हो चुका है फ्रेंड्स। ये देख लीजिए हम आपको खोल के भी दिखा देते हैं। तो यहाँ पर कपड़े को सीधा करने के लिए नीचे की तरफ से इस तरह से निशान लगा लेना है। अब हम आपको लंबाई दिखाते हैं। तो लंबाई है टोटल 19.5 इंच, इसमें हम मार्जिन भी लेंगे और चौड़ाई है 9 इंच। तो यहाँ पर देख लीजिए 2 इंच पे हम कम करे हैं तो 17.5 इंच आया है।
अब यहाँ से हम चौड़ाई की बात करते हैं। तो टोटल मेरा लंबाई था, यहाँ पर देख लीजिए मार्जिन है। अब यहाँ पर लंबाई था हमारा 9 इंच, तो हम 2 इंच इसमें कम कर दिए तो 7 इंच पे हमें निशान लगा लेना है। और यहाँ से हमें 1 इंच कम 6 इंच पे निशान लगा लेना है। इस तरीके से हमें इस निशान को मिला लेना है फ्रेंड्स। मार्जिन देते हुए हम निशान लगा लिए हैं। अब इस निशान को इस तरह से मिला लेना है करास में देते हुए थोड़ा। अभी इस निशान को भी सेम इसी तरीके से मिला लेना है। अब यहाँ से बाजू का शेप दे देना है फ्रेंड्स इस तरीके से। तो यहाँ पर निशान लग चुका है फ्रेंड्स। अब जहां से हम निशान लगाए हैं वहां से हमें कटिंग कर देना है। तो यहाँ पर कटिंग हो चुका है फ्रेंड्स। बीच में हल्के से कट लगा लेना है। अब इसे हम खोल के दिखा देते हैं आपको। पहले यहाँ से कट लगा लेंगे जो हम 2 इंच पे निशान लगाए हैं मार्जिन के लिए। तो देख लीजिए सेम इसी तरीके से डबल बाजू निकल चुका है फ्रेंड्स। यहाँ पर देख लीजिए तो कंप्लीट बाजू तैयार हो चुका है। अब यहाँ पर हम कपड़ा ले लिए हैं गला पट्टी कटिंग करने के लिए। तो गला पट्टी हम जो पहले कटिंग किए थे गले, वहां से आधे इंच ऊपर की तरफ से हम एक्स्ट्रा कटिंग कर लेंगे और 1.25 इंच पर हमें इस तरह से एक्स्ट्रा कपड़ा कटिंग करते हुए निकाल देना है। अब यहाँ से सेम जहां से कपड़े रखे हैं गले पट्टी वहां से भी कटिंग कर लेना है। तो यहाँ पर कटिंग हो चुका है, हम आपको खोल के दिखा देते हैं फ्रेंड्स। तो देख लीजिए आगे का पार्ट हो चुका है और ये पीछे का पार्ट हो चुका है और ये बाजू हो चुका है फ्रेंड्स, एक गला पट्टी हो चुका है। और यहाँ पर देख लीजिए एक्स्ट्रा कपड़े को इस तरह से रख लेना है फ्रेंड्स। अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर करें, नए चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.